अपने आप को तैयार कहने वाला हो गया है अब आईपीएल की प्लेऑफ की रेस से बाहर। कोलकाता नाइट राइडर्स को मिली है हार, लखनऊ सुपर जायंट्स ने जीता है मुकाबला और अपनी जगह पक्की कर ली है अब प्लेऑफ्स की दौड़ में आईपीएल 2022 में। Cricket In India के यूट्यूब चैनल पे आप, मैं हूं आपके साथ लक्षित। यहां से बता दिया जाए केकेआर की हार के बाद और लखनऊ की जीत के बाद किन टीमों का द्वार हो गया है बंद प्लेऑफ की रेस में क्वालिफाई करने के लिए और कौन सी टीम के चांसेस अब और बढ़ गए हैं, बताएंगे आपको इस वीडियो में। अंत तक बने रहिएगा हमारे साथ। केकेआर है तैयार, ये लाइन आपने सुनी होगी आईपीएल से पहले जब कोलकाता के फैंस और केकेआर की टीम का लोगो ये कहता था, लेकिन अपने आप को तैयार कहने वाले आज एक खराब प्रदर्शन के बाद हो चुके हैं आईपीएल से बाहर, जब पहले 20 ओवर्स में 210 रन दिए गेंदबाजों ने और एक भी विकेट वहां पे गेंदबाज अपने नाम पे नहीं कर पाते हैं। उसके बाद हमने देखा दूसरी पारी में बल्लेबाजी रही फ्लॉप, जहां ओपनिंग बल्लेबाज जहां पे ओपनिंग बल्लेबाज वेंकटेश अय्यर शून्य पे आउट हो जाते हैं। फिर अभिजीत तोमर ने आज ज्यादा रन नहीं बनाए, अपने डेब्यू पे मात्र चार रन बनाए। मिडिल ऑर्डर की कमान संभालने आए थे नीतीश राणा, श्रेयस अय्यर, सैम बिलिंग्स, जिनमें से अय्यर और सैम बिलिंग्स को शुरुआत मिली थी। नीतीश राणा को भी बेहतरीन शुरुआत मिली, लेकिन इनमें से केवल मात्र श्रेयस अय्यर के बल्ले से अर्धशतक आता है। नीतीश राणा, सैम बिलिंग्स बाउंड्रीज लगाने के बाद आउट हो जाते हैं। फिर हमने देखा नहीं चला वहां पे रसल मसल का बल्ला, अंत में थोड़ी कोशिश जरूर थी वहां पे rinku singh और साथ ही में सुनील नरेन के द्वारा, वो अंततः नहीं हो पाई सफल और वहां पे जो मुकाबला था वहां जीत मिलती है लखनऊ सुपर जायंट्स को, जिसके चलते बाहर हो गई है यहां से अब टीम केकेआर की। केकेआर की हार के बाद चांसेस जो हैं वो थोड़े से सॉलिड हो गए हैं हैदराबाद पंजाब के लिए, क्योंकि अब वही दो टीमें बची हैं जो चौदह अंकों तक जा सकती हैं। जो थोड़ा एक साइकोलॉजिकल फैक्टर था उससे थोड़ी सी प्रेशर रिलीज ऑफ हुआ है। तो जहां पे हमने देखा था इस समय चौथे स्पॉट के लिए पांच टीमें जद्दोजहद कर रही थी, उसके अंदर से केकेआर हो गई है बाहर। जो चार टीमें बची हैं वहां पे बची हैं हैदराबाद, पंजाब, जिनके चांसेस लगभग लगभग पचास प्रतिशत से भी कम है, क्योंकि उनका क्वालिफाई होना डिपेंड करेगा बैंगलोर और दिल्ली के अगले मुकाबले पे। और उसके बाद जो बाकी दो टीमें बचती हैं वहां आती है आरसीबी और दिल्ली की टीम। आरसीबी को भी यहां से क्वालिफाई करने के लिए अपना अगला मुकाबला जरूर जीतना होगा और उसके बाद ये उम्मीद जतानी होगी कि शनिवार को मुंबई की टीम दिल्ली को परास्त कर दे, जिसके चलते आसानी से वहां पे क्वालिफिकेशन जो है वो हो जाए आरसीबी की टीम के नाम। देखना होगा आरसीबी कल का मुकाबला जीतती है या हारती है, जिसके ऊपर रहेंगी अटकलें, और किसको मिलेगा चौथे स्पॉट का पायदान यहां से क्वालिफाई करने के लिए, क्योंकि गुजरात, लखनऊ, राजस्थान ये तीन टीमें ऑलरेडी कर चुकी हैं यहां से क्वालिफाई। अगला जो हसल रहेगा वो रहेगा लखनऊ और राजस्थान के बीच में कि इन दोनों में से कौन सी टीम दूसरे स्थान पे फिनिश करेगी। आज लखनऊ की टीम को जीत मिली है, वो फिलहाल अठारह अंकों के साथ दूसरे पायदान पे आ गए हैं, लेकिन जो मुकाबला होगा परसों यानी कि फ्राइडे का, जब मिलेगी वहां से राजस्थान और चेन्नई की टीम। अगर राजस्थान वहां जीतती है और थोड़े बेहतर मार्जिन से जीतती है तो 18 अंकों के साथ राजस्थान रॉयल्स की टीम पार कर जाएगी net run rate Lucknow Super Giants का, और वो खत्म करेंगे दूसरे पायदान पे। जो भी टीम दूसरे पायदान पे खत्म करेगी वो मिलेगी गुजरात टाइटंस को 25 मई को ईडन गार्डन्स में। क्वालिफायर वन खेलने का आपका फायदा यह है कि अगर आप वहां से क्वालिफायर वन हारते हैं तो आपको दूसरे क्वालिफायर में कम बैक करने का मौका मिलेगा, जहां आप एलिमिनेटर के विजेता के साथ खेलेंगे। ये है सारा सिनेरियो इस समय क्वालिफिकेशंस का, कौन सी चौथी टीम जाएंगी जिसके ऊपर रहेंगी नजरें और कौन सी टीम दूसरे स्थान पे खत्म करेगी। लाइक कर दीजिए इस वीडियो को, कमेंट सेक्शन में बताइए आपके अकॉर्डिंग लखनऊ, राजस्थान कौन सी टीम खत्म कर सकती है दूसरे पायदान पे। साथ ही में सब्सक्राइब कर दीजिए हमें यूट्यूब पे, फॉलो कर लीजिए फेसबुक पे, जानने के लिए आईपीएल और क्रिकेट से जुड़ी हर एक ताजा अपडेट, वो भी सबसे पहले।